चलिए चैप्टर हमारा चल रहा था income from house property. Income from house property में हम सीख रहे हैं सेक्शन 23। सेक्शन 23 क्या कहता है सर कि हम किस तरीके से एनुअल वैल्यू निकालेंगे किसी प्रॉपर्टी का, क्योंकि जो हमें रेंट पेमेंट करना होता है, income income from house property यानी जो हमें टैक्स देना होता है वो रेंट पे नहीं देना होता, वो देना होता है एनुअल वैल्यू पे। तो सर जो एनुअल वैल्यू कैलकुलेट करेंगे वो कैसे करेंगे, उसके लिए हमें कुछ चीजों के बारे में जानकारी होना जरूरी है। Municipal वैल्यू, Municipal वैल्यू का मतलब क्या होता है कि जो एमसीडी वाले जो वैल्यू तय करते हैं कि रेंट अपने अकॉर्डिंग जो भी वो, आ, उनका जो भी पैरामीटर हो उसके अकॉर्डिंग जो तय करते हैं उसे Municipal वैल्यू बोलते हैं। इसके बाद होता है फेयर रेंट। फेयर रेंट मतलब आस पड़ोस के रेंट को हिसाब लगा के जो भी रेंट आप तय करोगे उसे फेयर रेंट बोला जाएगा। फिर होगा आपका स्टैंडर्ड रेंट, जो कोर्ट डिसाइड करता है रेंट को उसको क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड रेंट। इसके अंदर बड़ा ही फेमस है एक है शीला कौशिक। शीला कौशिक का एक केस स्टडी है जो कि हमें आगे पढ़ना होगा। हमारे एग्जाम के अंदर केस स्टडी भी आएंगे, सुप्रीम कोर्ट के कुछ केसेस को भी एक्सप्लेन करना पड़ेगा। इसके बाद हम बात करते हैं सर हमें कंपैरिजन कैसे करना है। सबसे पहले हम एनुअल वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना है, Municipal वैल्यू और फेयर रेंट में से जो हायर है उसे लेना है। उसके बाद स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करना है, जो लोअर होगा उसको लेना है। स्टैंडर्ड रेंट के बाद हमें A triple R actual rent receive and receivable से कंपेयर करना है, जो हायर होगा उसे हम बोलेंगे ग्रॉस एनुअल वैल्यू बोलेंगे। अब उसमें से हमें आगे माइनस जो करना है वो हम आगे सीखने वाले हैं, जैसे Municipal tax, उसको हम बोलेंगे Municipal tax. तो यहां तक हर बच्चे, बहुत सारे बच्चे नए एनरोल हुएंगे I know, तो उन बच्चों को कहना चाहूंगा कि income tax की क्लास में हाउस प्रॉपर्टी आपको दो तीन चीजों का अच्छा खासा ध्यान रखना है। एक तो बेसिक वाला करना है और एक फिर residential status थोड़ा करना है, फिर यहाँ पे बढ़ना है आपको। ये सारे पॉइंट्स आपको हमेशा ध्यान रखना होगा, अदरवाइज फिर आपको जैसे आप अभी बीच में एंटर करोगे तो income tax ऐसा सब्जेक्ट है जो कि आपको परेशान करेगा। जैसे कि हम अपन करते क्या आते हैं सर इंपॉर्टेंट पार्ट बता दो चैप्टर में, चल यहाँ से शुरू कर लो हो जाएगा। इसके अंदर ऐसा नहीं होता, आपको शुरू से पढ़ना पड़ेगा। तो जो बच्चे नए हैं फटाफट से आप कर लीजिएगा। जो बच्चे स्टार्टिंग से उनको तो बिल्कुल डाउट होने का कोई सवाल ही नहीं है कि डाउट होगा इस चैप्टर के अंदर कोई भी, अभी जितना पढ़ाया है। आ, सर अब तक का रिपीट करवा दो, मैंने बता दिया। चलिए आगे बढ़ा जाए। हम क्या कर रहे थे सर, चलो रिपीट करने की बात कर रहे हैं तो मैं एक बार बता भी दूं क्या क्या सेक्शन था और क्या क्या चीजें था। अगर देखा जाए तो रिपीट ही कर लेते हैं। हमारा सबसे पहले सेक्शन कौन सा था, 22। सेक्शन 22 किस पे बात करता है, चार्जेबिलिटी। चार्जेबिलिटी क्या कहता है कि एनुअल वैल्यू पे आपको टैक्स लगाना है और किसके इनकम पे टैक्स लगेगा, ऑनर के इनकम के ऊपर टैक्स लगेगा। अगर आपका रेंटल इनकम है तभी आपका टैक्स लगेगा, प्रॉपर्टी अपर टेंट लेयर लैंड there to, मतलब प्रॉपर्टी पे लगेगा, इससे जुड़ा हुआ कोई है। अब ऑनर क्या होता है? ऑनर को डिफाइन किया गया है सेक्शन 20, किसमें किया गया है? 27 में। ऑनर तो वैसे ऑनर है, लेकिन कुछ केस के अंदर वो ऑनर ना होते हुए भी उसको ऑनर मान लिया जाएगा। अगर हस्बैंड अपनी प्रॉपर्टी को अपनी वाइफ को ट्रांसफर करता है बिना ट्रांसफर, बिना एडुकेट कंसीडरेशन का, तो हस्बैंड का ही माना जाएगा। अगर वो अपने सन को ट्रांसफर करता है तब भी उसके फादर का माना जाएगा। अगर हम इंपेरेटिबल स्टेट की बात करें तो हम टेक केयर कर रहे हैं, हम उसके मालिक नहीं होंगे, तब भी income tax वाले आपको मालिक बना के फिर टैक्स ले लेंगे। अगर आपने लीज पे लिया हुआ है 12 साल से ऊपर, तब भी आपको ही मालिक मान के टैक्स ले लिया जाएगा आपसे। अगर आपने पावर ऑफ अटर्नी के केस में आपका पावर ऑफ अटर्नी ट्रांसफर किया तो जिसके नाम पे पावर ऑफ अटर्नी किया है उससे टैक्स ले लिया जाएगा। अगर आप कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर होते हो तो ऐसे सिचुएशन में भी आप मेंबर के केस में टैक्स दोगे, ना कि मालिक के केस में। ये था हमारा टैक्स सेक्शन 27। इसके बाद हमने पढ़ा 23। 23 सेक्शन क्या कहता है कि भैया आ जाओ, निकालना सिखाएंगे हम आपको क्या, एनुअल वैल्यू। एनुअल वैल्यू कैसे निकाला जाएगा? सबसे पहले आपको Municipal वैल्यू पता होना चाहिए। Municipal वैल्यू क्या होता है? Municipal वैल्यू हमारा वो वैल्यू होता है जिसके अंदर municipal tax department, municipal department जो रेंट का कैलकुलेशन करता है वो Municipal वैल्यू है। उसके बाद भाई साहब आप निकाल लो फेयर रेंट। फेयर रेंट क्या होता है? जो हम आस पड़ोस के सेम लोकेलिटी में सेम आपका स्ट्रक्चर के मकान का रेंट होगा उसी को आपका मान लेंगे, उसे फेयर रेंट बोलते हैं। इसके बाद होता है स्टैंडर्ड रेंट। स्टैंडर्ड रेंट क्या होता है, जो कि कौन डिसाइड करता है? सुप्रीम, मतलब लॉ के अकॉर्डिंग, रेंट कंट्रोलिंग एक्ट के अकॉर्डिंग कोर्ट डिसाइड करता है, सुप्रीम कोर्ट नहीं, दैट इज कोर्ट डिसाइड करता है। इसके बाद हम क्या कहते हैं, actual rent receive and receivable. इसका मतलब क्या है, जो हमें असलियत में रेंट मिला है भाई। इन सभी को कंपेयर करके हम एक वैल्यू निकाल लेते हैं जिसको बोलते हैं ग्रॉस एनुअल वैल्यू। और वो वैल्यू कैसे निकाला जाएगा, आपको Municipal वैल्यू फेयर रेंट में से हायर कंपेयर करना होगा, उसके बाद स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर कंपेयर करना होगा, उसके बाद actual rent receive and receivable में से हायर कंपेयर करना होगा, जो बनेगा जीएवी। इसमें से माइनस कर देते हैं Municipal टैक्स, तो हमारा बनता है नेट एनुअल वैल्यू। तो आज की कहानी स्टार्ट होगी Municipal टैक्स से। तो सबसे पहले Municipal टैक्स होता क्या है ये देखते हैं। तो हमने सेक्शन 22, 20 ये देख लिया, 24 तो आज ही देखेंगे पर थोड़ा सा पार्ट। तो अगर मैं Municipal टैक्स की बात करूं तो क्या होता है, आप सभी ने सुना होगा टैक्स, हाउस टैक्स सुना होगा, Municipal टैक्स भी कहीं ना कहीं है। Municipal टैक्स क्या होता है आइए देखते हैं। अगर मैं बात करूं Municipal टैक्स, जिसको मैं आज के बाद शॉर्ट फॉर्म यूज करके एमटी कहूंगा, लेकिन आप एग्जाम में कभी भी एमटी वर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमेशा होगा Municipal। एमसीडी जिसको बोलते हैं ना, एमसीडी, सिंपल से वर्ड में समझिए, ये है हमारा एमसीडी। भाई एमसीडी वाले ना, यानी सरकार, तो सरकार ने हर चीज का अपना अपना एरिया डिवाइड कर दिया है कि भैया अगर आप रोड पे गलत तरीके से ड्राइव करोगे तो ट्रैफिक पुलिस पकड़ेगी आपको, अगर आप कोई क्राइम करते हो तो आपका जो थाने की पुलिस होती है वो पकड़ेगी आपको, अगर रोड टूट फूट होता है तो उसके लिए जिम्मेदार पीडब्ल्यूडी होगा। यानी हर किसी चीज के लिए एक अलग अलग डिपार्टमेंट बना दिया है और उस डिपार्टमेंट को जिम्मेदारी दे दी गई है कि भैया आप इससे रिलेटेड ये काम करेंगे। उसी प्रकार से घर से रिलेटेड, घर से रिलेटेड किसने अपना छज्जा निकाल लिया आगे, किसने बेसमेंट नहीं बनाया, किसने इलीगल प्रॉपर्टी ऑक्यूपाई किया है, तो ये सब का देख रेख पता है किसकी जिम्मेदारी दे रखी है? एमसीडी। अभी तो केस भी सुना होगा एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के अंदर कुछ स्टूडेंट का साथ ऐसा हुआ, बेसमेंट में पानी भरने के बाद उनकी जान चली गई। तो अब देखा होगा एमसीडी वाले सारे के सारे जो बेसमेंट के अंदर ऑफिस हैं उनको सील करने में लगे हुए हैं। यानी ये सारी जिम्मेदारी घर की से रिलेटेड, मकान से रिलेटेड, दुकान से रिलेटेड, यानी जो स्ट्रक्चर खड़ा है उससे रिलेटेड किसकी जिम्मेदारी है? एमसीडी की। तो एमसीडी वाले जो इतनी सारे काम कर रहे हैं आपके लिए, आपके लिए क्या-क्या काम कर रहे हैं? देखो एमसीडी वाले क्या कर रहे हैं, आपने देखा होगा आपके आसपास अगर गंदगी ज्यादा है तो आप किसको आवाज लगाओगे? एमसीडी वाले को बोलोगे। ऐसा तो नहीं है कि गंदगी ज्यादा है, हाँ थोड़ी बहुत गंदगी तो खुद ही साफ करनी पड़ेगी, और ज्यादा गंदगी है तो आप सीधा बोलोगे भैया कंप्लेंट करो। कहाँ कंप्लेंट करोगे? सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में थोड़ी ना करोगे, आप किसको कंप्लेंट करोगे? एमसीडी वाले को कंप्लेंट करोगे। अब वो आएंगे और ये पूरा एकदम अच्छे से साफ सफाई करके जाएंगे। उसके बाद आप उसे कितने पैसे दोगे बताओ? दोगे क्या पैसे उसको? नहीं दोगे, बस साफ सफाई हो जाएगा। इसके बाद मान लेते हैं ये देखो जैसे कि ये नाले वगैरह भर जाते हैं, बारिश हुई नाले भर गए, या कई बार होता है कि आपके घर के आसपास सीवर वगैरह होता है, गटर वगैरह होता है, ये भर जाता है। भरने के बाद आप उसमें नहीं घुसोगे, उसके अंदर कौन जाएगा? एमसीडी डिपार्टमेंट का कोई व्यक्ति आएगा, उसके बाद इसकी साफ सफाई करेगा, मशीन से करे, घुस के करे, जैसे मर्जी करे, उसकी जिम्मेदारी है। अब मान लो साफ सफाई उसने कर दिया, तो बताओ आप उसे पैसे दोगे इसको साफ करने का? नहीं दोगे। कई जगह पे होता है, बोल देते हैं कि चाय पानी का दे दो, तो वो अलग बात है, लेकिन आप पैसे नहीं दोगे, ये नाले वगैरह जो भरेंगे वो म्युनिसिपल डिपार्टमेंट करके जाएगा। तो यानी फ्री सेवा है आपके लिए घर के बाहर। ऐसे ही आप आपके घर के आसपास पार्क है, सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हो, शाम को इवनिंग वॉक के लिए जाते हो, तो उस पार्क में जाने के लिए जो आपके आसपास एरिया में, क्या उसके लिए आप पैसे का पेमेंट करते हो क्या? कुछ पार्क पेड है मानता हूं, डीडीए वालों का पार्क पेड है, एमसीडी वालों का नहीं है। आप जब जाते हो तो क्या वहां पे पैसे देते हो? नहीं, आराम से गए खेल के, पेड़ वेड़ उखाड़ उखाड़ के, घास वास पूरा चिप्स विप्स का पैकेट खा पी के गंदगी मचा के वापस आ गए।
अगले दिन जाते हो फिर साफ मिलता है। तो ये भी किसका काम है? एमसीडी वालों का काम है। आपको डिस्पेंसरी की फैसिलिटी दी, दी जाती है दवाई वगैरह की। डिस्पेंसरी आपने देखा होगा फ्री में कुछ चीजें होती है जो कि चेकअप करा सकते हैं, लाइक मोहल्ला क्लिनिक जैसे होता है, लेकिन वो नहीं होता, उससे बड़ा होता है डिस्पेंसरी, हर एरिया में होता है। तो उस डिस्पेंसरी में आपको फ्री में दवाई छोटी मोटी चीजें हो जाती है, तो उसे उसकी भी भरपाई, उससे वो भी आपसे पैसे नहीं लेंगे, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। यानी आपके घर के आसपास, आपके घर के सराउंडिंग में इतनी सारी सुविधाएँ दी जा रही है और एकदम मुफ्त में, फ्री में। तो ये आपको लगता है फ्री में। अब Municipal डिपार्टमेंट जो होता है, जो Municipal डिपार्टमेंट यानी जो एमसीडी होता है, वो क्या कहता है कि भैया हर घर से जाके चंदा इकट्ठा करो, कुछ कुछ अमाउंट इकट्ठा करो, और जो वो चंदा या अमाउंट बोल लो, और इसको चंदा थोड़ी बोलेंगे, ये अपना स्टैंडर्ड नाम रखते हैं कि भैया सबसे जाके Municipal टैक्स इकट्ठा करो, एमडी इकट्ठा करो। और हर बार जैसे इस बार नाली साफ हो गई ना, तो आपसे टैक्स के नाम पे पानी के बिल में या अलग से भी हाउस टैक्स भी बोलते हैं हम कई बार, वैसे जहां फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है वो हाउस टैक्स देते हैं वहां की, तो वो बहुत नॉमिनल सा अमाउंट होता है। तो इतने सारे घर होते हैं, उनसे इकट्ठा करते हैं, उनके पास बहुत सारा अमाउंट बन जाता है। इन्हीं से जो ये सारे वर्कर वगैरह ये साफ सफाई कर रहे हैं, ये सब वर्कर को सैलरी यहीं से मिलता है। यानी आपको, आप ये पैसा किसके पास जा रहा है? सरकार के पास। एग्री हो कि Municipal टैक्स का पैसा किसके पास जा रहा है? सरकार के पास। और जो हाउस प्रॉपर्टी से इनकम होगा उसका पैसा किसके पास जाएगा? टैक्स सरकार के पास। तो सरकार कहती है कि आपने हमें ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकाला है, इसके अंदर से Municipal टैक्स अगर आपने पेड किया है तो माइनस कर लो, बचे हुए अमाउंट के ऊपर आप क्या दो हमें, टैक्स दे दो। बचे हुए अमाउंट पे क्या दे दो हमें, टैक्स। क्योंकि अगर मैं ये माइनस नहीं करूंगा तो सरकार के पास इस पे भी टैक्स दे दिया मैंने और ये भी टैक्स में चला गया। तो सरकार बोलती है Municipal टैक्स अगर आप पेमेंट करते हो तो आप ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से माइनस कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना चाहिए था कि Municipal टैक्स होता क्या है। क्लियर हुआ क्या Municipal टैक्स क्या होता है? जो गवर्नमेंट हर किसी घर से वसूलती है और उसे Municipal टैक्स किया जाता है। जो आपको ये सुविधाएं दी गई है इसके बदले आपसे जो टैक्स लिया जाएगा Municipal टैक्स, उसको ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से क्या कर सकते हैं हम, माइनस कर सकते हैं। लेकिन यहां समस्या आ जाती है, एक बंदा रह ही नहीं रहा, घर बंद पड़ा है, देख रहे हो ये घर बंद पड़ा है, अब तुम नाली साफ कर रहे हो इसके घर के आगे, बोला भाई मैं तो रहा ही नहीं, मैंने तो बेनिफिट ही नहीं लिया इसका। समझ रहे हो बात? आप क्या कर रहे हो, यहां पे पार्क वगैरह बना रहे हो इस एरिया में, तो आप उसका बेनिफिट नहीं उठा रहे, आपने डिस्पेंसरी ओपन कर दिया। तो अगर घर में ताला लगा हुआ है और Municipal tax आप पेड करते हो तो उस सिचुएशन में आपको माइनस, मतलब कि इसमें से जीएवी में से माइनस नहीं करने दिया जाएगा। यह रूल बना हुआ है, मैं आगे अभी धीरे धीरे देखेंगे। यानी जब आप बेनिफिट टैक्स का लोगे, आपका किराएदार, मान लो टैक्स किसको भरना है, ऑनर को या किराएदार को? ऑनर को। टैक्स किसको भरना है? ऑनर को। और Municipal tax पेड किराएदार कर रहा है, समझना बात को, ये मान लो ऑनर है, ये कौन है? ऑनर। और ऑनर का क्या है? ये है घर, और इस घर में रहते हैं कौन? टेनेंट यानी किराएदार। ये देता है इसको किराया पचास हजार महीने का, यानी छह लाख साल का। अब कई मालिक ना बहुत बेकार होते हैं, बोलते हैं भाई पानी बिल तुम भरो, बिजली बिल तुम भरो, सब कुछ तुम भरो, घर का टैक्स आए तुम भरो, हमें बस किराया दे देना, हमें कुछ मतलब नहीं है, रहना है रहो, नहीं रहना मत रहो। होता है ऐसा, क्योंकि वो कुछ नहीं लेना चाहते, भाई टूट गया तो तुम ही कराओ रिपेयर, हम तो नहीं करेंगे। तो ऐसे सिचुएशन में अब Municipal tax बेचारा ये भर रहा है, इसका अगर मैं बताऊं जीएवी जो आया, जीएवी आया मान लेते हैं कि छह लाख आ गया इसका जीएवी, या मैं जीएवी आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो थोड़ा और डिटेल में ले जाता हूं। मान लो इसका Municipal वैल्यू है आठ लाख, मान लो फेयर रेंट है इसका छह लाख, मान लो स्टैंडर्ड रेंट है इसका पांच लाख, तो इसमें से जो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट निकल के आएगा उसे क्या रखेंगे, इन दोनों में से हायर आठ लाख, आठ में से पांच गए तो पांच, actual rent receive and receivable मैंने बोल दिया छह लाख, तो जीएवी क्या बनेगा? थोड़ा स्पीड में किया है लेकिन आपको पता होगा जीएवी यही बनेगा, लास्ट क्लास में क्वेश्चन किया था। अब जीएवी में से सरकार ने बोला भैया Municipal tax पेमेंट करते हो तो माइनस कर दो, और इसने Municipal tax एक लाख रुपए पेमेंट किया है, तो Municipal tax भाई इसने पेमेंट किया कि किराएदार ने पेमेंट किया है? और अगर ये माइनस कर देता है एक लाख तो बेनिफिट किराएदार को मिला या मालिक को मिल गया? बताओ किसको मिला बेनिफिट? इनकम किसकी है ये छह लाख रुपए, मालिक की है किराएदार की है? छह लाख रुपए जो रेंट मिला है मालिक को वो किसकी इनकम है, मालिक की है किराएदार की? बताओ कमेंट के अंदर किसकी इनकम है? ऑनर की इनकम है। तो टैक्स देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? ऑनर की है। तो Municipal tax भी भरने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑनर की थी, लेकिन उसने किराएदार से भरवा दिया। तो सरकार बोलती है तूने थोड़ी अपने जेब से पैसे दिए भाई, तो तुझे Municipal tax पेड करना अलाउड नहीं करेंगे, तेरे को छह लाख पे ही टैक्स देना होगा। लेकिन यही Municipal tax कौन भरता सर? यही Municipal tax मालिक खुद भरता अपने जेब से। तो बोलते भाई तूने टैक्स एक लाख तो जमा कर ही दिया है, तो तेरी इनकम हम कितनी मानेंगे? हम पांच लाख। तेरी इनकम कितनी मानेंगे? पांच लाख। तो Municipal tax जीएवी में से माइनस करेंगे, लेकिन सब्जेक्ट तो देखना पड़ेगा कि क्या सिचुएशन है। तो आइए देखते हैं Municipal tax एमटी।
टैक्स नोट करते हैं, Municipal tax इसको कुछ केसेस में डिवाइड कर देते हैं। पेड बाय ऑनर या हो सकता है पेड बाय किसके द्वारा, टेनेंट, टेनेंट, टेनेंट यानी किराएदार, पेड बाय एम्प्लॉयर टेनेंट। अगर एम्प्लॉयर पेड करता है तो नो अलाउड, अलाउड, कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे कंडीशन क्या क्या आएंगी। अब जब मालिक पेड करेगा तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, दो पॉसिबिलिटी है। या तो मकान किराए पे होगा, या तो रेंट पे दे रखा होगा, या फिर रेंट पे नहीं होगा, वो सेल्फ ऑक्यूपाइड होगा। सेल्फ ऑक्यूपाइड का मतलब क्या होता है कि हम ही रह रहे हैं भाई घर के अंदर। जब आप रहते हो घर में तो क्या आप Municipal tax नहीं देते? देते हो, बिल्कुल देते हो। तो अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो इस केस में no deduction allowed. Sir no deduction का मतलब बहुत सिंपल सी भाषा में मैं बता दूं कि हम माइनस नहीं करेंगे। अगर हमने पेमेंट किया है तब भी हम माइनस नहीं करेंगे, और किराएदार पेमेंट करे तब तो कर ही नहीं सकते। लेकिन अगर रेंटेड है तो रेंटेड के केस में डिडक्शन अलाउड, अलाउड। लेकिन कब अलाउड होगा? इफ पेड बिफोर और ऑन 31 मार्च, यानी 31 मार्च तक जितना भी पेमेंट कर देगा उतना माइनस करना अलाउड हो जाएगा। 31 मार्च तक जितना भी पेमेंट कर देगा वो पेमेंट करना क्या हो जाएगा? अलाउड। भले ही मैं अगले साल का पेमेंट कर दूं, भले ही मैं पिछले साल का पेमेंट कर दूं, भले ही मैं इस साल का पेमेंट करूं। और ये Municipal tax पेड जो होता है ना, हमेशा डिडक्शन मिलता है पेड बेसिस, basis, paid basis. हाँ जी, फिर से एक बार इसको रिकंसाइल करते हैं। सर Municipal tax के अंदर हो सकता है कि मकान मालिक पेड करे और हो सकता है कि कौन पेड करे, किराएदार। अगर किराएदार पेड करता है Municipal tax तो तो अलाउड है ही नहीं। अब मकान मालिक पेड कर रहा है तो आप देखो मकान किराए पे दे रखा है तब पेमेंट कर रहा है या खुद रह रहा है तब पेमेंट कर रहा है। अगर वो खुद रह रहा है तो अलाउड नहीं किया, बोला भैया तुमने सुविधा ले ली उसके बदले पैसे दिए तुमने। अगर किराएदार रह रहा है तो भैया तुमने सुविधा नहीं ली फिर भी तुम Municipal tax पेड कर रहे हो तो तुम्हें माइनस करना अलाउड कर देंगे। लेकिन माइनस तभी आपको अलाउड करना होगा, आपको पेमेंट करना पड़ेगा इकतीस मार्च उस साल के, जिस साल के लिए आप टैक्स दे रहे हो ना उस साल के इकतीस मार्च से पहले या इकतीस मार्च वाले दिन तक भी अगर आपने Municipal tax जमा करवा दिया तो आपको माइनस करना क्या हो जाएगा, अलाउड हो जाएगा। समझ में आई बात आपको? यहां तक हर बच्चों को क्लियर है? एक एग्जांपल लेने के बाद फिर मैं पूछूंगा कि क्लियर है कि नहीं है। चलिए हमारे पास एक एग्जांपल आ जाता है फटाफट से, आपकी किताब के ही मैं सारा ले रहा हूं, आज आपको बुक का लिंक भी मिल जाएगा। <laughs> चलिए यहां पे तीन केस दे दिया, house one, house two, house three, तीन केसेस है और तीनों केसेस के हिसाब से करके दिखाना है। तो मैं आपके लिए सिंपली जब ऐसे तीन केसेस हो जाते हैं तो तीन कॉलम बना लूंगा और होगा तो मैं अपने खुद के भी एग्जाम्पल इसके अंदर ऐड ऑन करता जाऊंगा। एक केस, दो केस, अरे तीन case, house one, house two, house three, house one, house two, house three. सबसे पहले लेंगे municipal value. Sir municipal value दे रखा है, पहले का कितना है एक लाख बीस हजार, फिर कितना है भाई आपको जो ऑफलाइन में बच्चे बैठे हैं उनको तो बोलना बोलना है, पैसे नहीं लेने बोलने के, साठ हजार, ताकि मुझे पता रहे आप जग रहे हो। उसके बाद क्या लिखें, फेयर रेंट, क्योंकि आपसे पहले ना ऑनलाइन वाले जवाब दे देते हैं। कितने हो गए, साठ हजार। और इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है ना जिसको पढ़ने के लिए तो आपको ना पूरा एकदम तैयार होके आना चाहिए। यहाँ एक पचास, सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव। इसके बाद हम कंपेयर करके हमने एक अपने हिसाब से बना लिया था फेयर रेंट नंबर वन, ताकि हमें कंपैरिजन में आसान हो सिखाने में। तो अगला क्या रहेगा, एक तीस, नहीं क्या बनेगा इसमें से, इसमें से हायर लेंगे एक पचास, इसमें से सेवेंटी फाइव, इसमें से इसको कंपेयर किससे करोगे सर, स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है एक तीस, अस्सी हजार और बहत्तर हजार। तो अब आ जाएगा एक्सपेक्टेड रेंट। तो दोनों में से लोअर, इसमें से लोअर बोलते हैं क्योंकि कोर्ट बोल रहा है भैया एक तीस होना चाहिए और आप बोल रहे हो कि डेढ़ लाख होना चाहिए, तो डेढ़ लाख दे दो भाई, यानी सॉरी लोअर होगा तो कोर्ट के हिसाब से एक तीस। यहाँ पे कोर्ट कहता है अस्सी और आप कहते हो पिछहत्तर, तो फिर लोअर ही होता है वैसे तो पिछहत्तर। वैसे लोअर का कॉन्सेप्ट याद रखना बहत्तर। अब हम लेंगे actual rent receive and receivable, A triple R बोल देते हैं। तो रेंट पर यूनिट दे रखा है, एनम में दे रखा है, तो कितने आएंगे यहाँ पे सत्तर हजार। बारह से गुना नहीं करना क्योंकि पर एनम है। और यहाँ पे चौरासी हजार और तीसरे में इक्कीस हजार, बड़ा कम है इसका। अब हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, अब यहाँ पे जो निकलेगा उसको हम क्या नाम देंगे, जीएवी। अब जीएवी क्या होता है इन दोनों में से, क्या सिखाया बताओ इन दोनों में से, बड़े वाला हायर वैल्यू। तो एक तीस और सत्तर में से देखो एक तीस, इसके बाद और इसके बाद अब देखो सरकार देख रहे हो कितना चालाक है। आपने बोला सत्तर हजार किराया रहा है, तो सरकार ने बोला आप गलत बोल रहे हो, ये दो ज्यादा। आपने बोला चौरासी किराया है, तो सरकार बोल रही तुम ठीक बोल रहे हो, हम गलत है, चौरासी पे दे दो। अब आपने बोला भैया मेरे इक्कीस हजार किराया, तो बोले तुम गलत हो, अब बहत्तर पे दो तुम। यानी जहां ज्यादा इनकम पे टैक्स देना पड़ेगा वो आएगा। अब यहां से क्या माइनस करना है, Municipal tax. अभी तक मैंने जितना समझाया अगर आपको समझ में आ गया तो फटाफट जवाब दे दोगे आप। चलो Municipal tax देखते हैं। यहां कहता है Municipal tax बारह हजार रुपए due but not paid. Due तो हो गया है, मतलब देना है सरकार को, लेकिन दिया नहीं है। तो बताओ यहां से मैं Municipal tax कितना माइनस करूं, कमेंट में जवाब आना चाहिए, जितना भी बताना है आपको बताओ, गलत बताओ लेकिन बताओ कमेंट में, बताओ कितना करेंगे। कुछ जवाब आया मेरे पास zero. Sir rent per unit residential unit से मल्टीप्लाई नहीं होगा, पर यूनिट। अच्छा हाँ हाँ रेंट एक मिनट गड़बड़ हो गई भाई, गड़बड़ हो गई। बच्चों ने बताया यहाँ पे देखो दो यूनिट है, ये ध्यान नहीं दिया, तो दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा एक लाख चालीस हजार। इसके बाद कितने यूनिट है, एक, ये तो यही रहेगा, ये तीन यूनिट है, तभी कोई कितना कम कैसे आ रहा है, तिरसठ। तब भी चलो आंसर पे फर्क नहीं पड़ा, बस यहाँ फर्क पड़ जाएगा, यहाँ आ जाएगा एक चालीस। ठीक है, आपको ओके है, ओके ओके ओके, यही रहेगा। ये दोनों चौरासी कैसे हो गए, चौरासी, और पहले कितना आ रहा था, अस्सी था ना पहले, नहीं ठीक तो है, मैं ऊपर से कंपेयर करना था ना, इसको कर देते हैं खत्म। यहाँ पे ये लाइन खींच दिया, ये कंपैरिजन करके आ गया। ठीक है, अब बताइए फटाफट कमेंट में, Municipal tax माइनस करेंगे, Municipal tax minus करेंगे, कमेंट में बताइए, जितने बच्चे लाइव हैं सभी बता दे फटाफट से, फटाफट से। ऑफलाइन वाले सभी बच्चे तो बोल रहे हैं सर नहीं करेंगे, ऑनलाइन वाले बच्चे देखते हैं कितने बच्चे हैं जो कि दिमाग लगा के बताएं कि करना है कि नहीं करना है। ऋषि बोलता है सर नील। सभी बच्चे बताएं भाई, जो खाना पीना खा रहे हो अभी छोड़ दो, पहले बताना है आपको। ऋषि ने दो बार नील बोल दिया, बताओ। निधि का भी कहना है नील। आ, नश, हिमांशी, अभी, अर्नब, सभी बच्चों ने बताया नील। अब यहां पे जीरो होगा, क्यों होगा सर जीरो? Municipal tax तो ड्यू हो चुका है। तो सर Municipal tax का कॉन्सेप्ट कहता है कि अगर आप पेमेंट कर दोगे तभी आप माइनस कर सकते हो, वो भी पेमेंट कब? 31 मार्च दिवाली दिन तक कर दोगे तो मिलेगा। अगर मैं बोलूं मैंने 1 अप्रैल को पेमेंट किया तो नहीं मिलेगा भाई, वो अगले साल मिलेगा आपको। चलो दूसरे केस में आते हैं। कहता है भैया 8,000 रुपए लास्ट पिछले साल का पेड कर दिया, एंड इन दिस ईयर 9,000 for current year due but not paid. Confuse कर रहा है, हमने 8,000 पिछले साल का पेड कर दिया लेकिन इस साल का बाकी 9,000 है वो पेमेंट ही नहीं किया। इसका मतलब यही होगा ना सेंटेंस का हिंदी। तो बताओ यहां से कितना Municipal tax माइनस होगा, कमेंट भर जाना चाहिए भाई। तो हितेश का सबसे पहले जवाब आ रहा है भैया 8,000, निखिल का भी 8,000, अभी का भी, भी 8,000। आप बताइए सभी। अर्नब का भी 8,000, बिल्कुल सही। तो कितना माइनस करेंगे? देखो ये आप बताते हो तो पता है क्या, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, आपका नहीं बढ़ता। मुझे लगता है कि आपको समझ में आ रहा है। चलो अब तीसरे का देखते हैं। कहता है भैया इसने 60,000 रुपए पेड किया है, इट इंक्लूड 54,000 पेड एडवांस फॉर नेक्स्ट 9 साल। अगले 9 साल का एक ही बार पेमेंट कर दिया है, डेट नहीं दिया, भला कि इसमें डेट देना चाहिए था इनको कंफ्यूज करने के लिए। 60,000 का पेमेंट हुआ है जिसमें से 54,000 रुपए एडवांस पेमेंट कर रखा है अगले साल, तो कितना माइनस करें बताओ, कितना माइनस करेंगे? 60,000 पूरे माइनस करेंगे। इसको माइनस जैसे ही करोगे, यहाँ पे डेट नहीं है लेकिन मैंने सिखाया है डेट वाला, तो इसको जैसे ही माइनस करोगे क्या जवाब आएगा सर? नेट एनुअल वैल्यू एक लाख चालीस हजार, eighty four thousand, seventy two thousand. एक कॉलम और बनाऊं, इसी के नीचे मैं केस इफ आंसर चेंज कर देता हूं, इफ, अच्छा ये वाला माइनस नहीं किया, ये माइनस नहीं किया, करो भाई माइनस जल्दी जल्दी। ये चार गए तो कितने, सेवेंटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स, अरे साठ हजार है वो, कितने, बारह हजार। ठीक है, यहाँ तक सभी को पता चल गया कैसे निकालते हैं हम, स्टेप सभी को पता चल रहा है। अब मैं कुछ केसेस आपसे पूछ रहा हूं। मान लो यहाँ पे लिखा होता है इफ पेड, अगर ये पेड कर देता ऑन चौबीस पच्चीस है ना, तो एक चार दो हजार चौबीस में, अगर एक अप्रैल 2024, क्योंकि असेसमेंट ईयर क्या है हमारा चौबीस पच्चीस, तो एक अप्रैल 2024 को अगर ये बारह हजार रुपये पेड करता तो मुझे सोच के बताइएगा क्या हम माइनस करते हैं या आंसर सेम ही रहता। चलिए कमेंट में बताइए कौन कौन बता रहा है, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में कौन कौन बता रहा है। होल सिक्सटी थाउजेंड। मैंने क्वेश्चन पूछा, समझ में आया आंसर? रोहित बोल रहा है नहीं माइनस करते, निखिल कह रहा है सर सेम रहता, सेम रहता है, तो आंसर इज सेम रहता। सर ऐसा क्यों कह रहे हो, एक अप्रैल को पेमेंट किया तो भाई साहब ये है असेसमेंट ईयर, आपको टैक्स कब का निकालना है, एक साल पीछे चले जाओ, तेईस चौबीस का, यानी इकतीस मार्च 2024 तक का हिसाब किताब बनाना है। पेमेंट कब कर रहे हो, एक अप्रैल 2000, जो अगला साल चला गया वो, तो इसलिए इसको माइनस करना अलाउड नहीं होता। हाँ अगर ये 2023 होता तो डेफिनेटली आप माइनस कर देते। समझ में आई बात आपको? डेट वाला भी आ गया। अब पब्लिक भी ना बड़े income tax वाले अपने नए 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 रूल्स निकालती रहती है, और पब्लिक भी क्या करता है कि धीरे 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 सरकार से बोलता रहता है कि आपसे रिक्वेस्ट है। जैसे इस बार बजट आया, बजट में सबने बोला कि इस बार हमें ये चाहिए, हमें ये चाहिए, ये चाहिए, तो सरकार के ऊपर दबाव बना बना के ना बहुत सारे चीजें ना बेनिफिट्स ले लेती है पब्लिक। अब income tax इस पे भरना है एक लाख चालीस हजार पे, इसको भरना है छिहत्तर पे, इसको भरना है बारह पे। हालांकि बारह हजार आपको पता है एग्जेम्प्टेड है, ये भी एग्जेम्प्टेड है। अब मान लेते हैं एक व्यक्ति है जिसका नाम है मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स का जो घर रेंट पे दे रखा है, रेंट से किराया आता है मान लेते हैं कि छह लाख। रेंट से किराया कितना आता है? छह लाख। तो क्या ये टैक्स देगा या नहीं देगा? तो बिल्कुल देगा, टैक्स देने के लिए एलिजिबल है। लेकिन इसने अपने किराएदार को पता है क्या बोल के रखा कि मैं आपसे किराया जो ले रहा हूं ना पचास हजार, आप ये मान के चलो सारे खर्चे मैं दूंगा, बिजली का बिल मैं दूंगा, तुम्हें नहीं देना, पानी का बिल मैं दूंगा, तुम्हें नहीं देना, जो टूट फूट होगा मुझे बोल देना, बस एक बार आवाज लगाना, मैं सब करा दूंगा। किराएदार ने बोला ओहो मेरे बर्थडे का फंक्शन है, पेंट कराओ। मकान मालिक ने फटाफट पेंट करा दिया, इतना बढ़िया मकान मालिक है। उसने बोला नलका खराब हो गया, टैब खराब हो गया, उसने फटाफट चेंज करा दिया।
उसने बोला सर लाइटिंग की थोड़ी फिटिंग खराब हो रही है, तो फटाफट लाइटिंग की फिटिंग करा दी। यानी मकान मालिक जो है वो बड़े खर्चे कर रहा है। तो पहले सरकार ने बोला कि ये तुम्हारा, तुम्हें टैक्स देना इनकम के ऊपर, तुम्हारे जेब में छह लाख आए लेकिन तुम कुछ खर्च भी तो रहे हो। बोला हाँ बिल्कुल खर्च कर रहे हैं, मकान के रिपेयर पे खर्च कर रहे हैं, टूट फूट पे खर्च कर रहे हैं, और भी कई सारे बीच बीच में खर्चे होते हैं जिसके ऊपर हमें खर्चे करने पड़ते हैं। तो सरकार ने बोला माइनस कर लो। जैसे ही सरकार ने बोला चलो इसको माइनस करके नेट इनकम पे टैक्स देना, अब लोगों ने क्या करा, सीधा बोला भैया मेरा तो खर्चा हो गया। अब सरकार पूछे भाई छह कैसे खर्चा, वो सारी टैप बदलवाई, एक दीवार करवाया, फिर उसने टाइल भी लगवा दी मैंने, फिर पत्थर भी लगवा दिया मैंने, ये सारे खर्चे हो रहे हैं। और हर पर्सन हर साल ही पत्थर लगवा रहा है, हर साल ही रिपेयर करवा रहा है। अब income tax से बोला ऐसे नहीं चलेगा, आपको बिल देना पड़ेगा। अब बिल तो कितने फेक बनते हैं आपको भी पता है, स्कूल में तो मेडिकल भी फेक दे देते हैं, ये तो भाई सामान के बिल की बात है। तो इतने सारे बिल वो कहीं से जाते थे भाई, ले पाँच चार पाँच हजार रुपए का सारा बिल बना के दिखा देते थे। तो गवर्नमेंट ना सारे खर्चे माइनस करने देने में पागल हो गई गवर्नमेंट। कुछ तो जेन्युइन भी हो सकते थे और कुछ ऐसे होते थे जो कि फेक था। तो अगर आपको ऐसी आजादी दे दी जाए कि जो भी मकान का खर्चा हुआ वो माइनस कर लो, तो उस आजादी का आप नाजायज फायदा उठा लोगे। आप क्या करोगे भाई, जो भी खर्चा है, जो भी खर्चा है, नहीं भी है, सब डाल दोगे, अरे डाल दे ये खर्चा हो गया हो गया, और अपनी इनकम को क्या कर दोगे, एग्जेम्पशन लिमिट से कम लिया होगे और सरकार को टैक्स नहीं दोगे। और सरकार के पास इतने सारे तो है नहीं जॉब में, जो कि हर कोई जाके चेक करेगा, अच्छा इस बार का टाइल लगा है कि पिछली बार का टाइल लगा है, अच्छा ये रिपेयर अब का है कि पिछली बार का रिपेयर है, तो वो चेक कर नहीं सकता। सरकार इस चीज से बड़ा परेशान हुई, तो मजबूरन उसको कानून लाना पड़ा इसके लिए। कानून क्या लाना पड़ा, सरकार ने बोला कि भैया हम एक कानून लेके आ रहे हैं सेक्शन 24, और 24 के अंदर बोला भैया हम लेके आ रहे हैं सेक्शन 24 ए, स्मॉल ए है ध्यान रखना, और ब्रैकेट में, ब्रैकेट में मतलब सबसेक्शन होता है ये, 24 ए लेके आ रहे हैं। <clears throat> अब भाई लोगों ने बोला भाई 24 ए क्या लेके आए हो बताओ तो। बोला भैया अब तुम मकान में कोई भी खर्चा करो, हम तुम्हें इन सभी चीज के लिए सिर्फ और सिर्फ माइनस करने देंगे तीस परसेंट फ्रॉम, फ्रॉम एनएवी, जो भी आपका एनएवी होगा उसमें से सीधा सीधा माइनस कर दो तीस परसेंट। अब आपका लाख खर्चा हुआ हो, डेढ़ लाख खर्चा हुआ, मतलब नहीं है, जो भी एनएवी है उसमें से तीस परसेंट माइनस कर लीजिए। एक बंदा बोलता है मेरा तो कुछ खर्च ही नहीं हुआ, बोला तू माइनस कर ले भाई, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं करना तो मेरे को दे दे पैसे, नहीं तो माइनस कर ले, मैं तेरे से एक सवाल भी नहीं पूछूँगा क्यों माइनस किया है। जिसको बोला गया नाम, सभी के लिए क्या रखा गया, स्टैंडर्ड, तो इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड डिडक्शन। माइनस करने को ना income tax में डिडक्शन वर्ड से ज्यादा जाना जाता है। तो ये किसके लिए, गरीब के लिए, अमीर के लिए, ज्यादा टैक्स वालों के लिए, किसके लिए? बोला सब कर लो भाई, तेरी इनकम 6 लाख है ना, तू खर्चे मत दिखा, 6 लाख रुपए जो तेरी इनकम है Municipal tax माइनस कर दिया, हाँ भाई हाँ, तो इसको क्या बोलेंगे, एनएवी। इसमें से सीधा 30% माइनस कर दे, जो कि बनता है तेरा 1,80,000, और 4,20,000 पे तू क्या कर, मुझे टैक्स दे दे, बात खत्म कर। तो ये 24A क्या कहता है, क्यों आया 24A? इसलिए आया कि आपके मकान में बहुत सारे साल भर के खर्चे होते हैं, उस खर्चे को सरकार ने एक फिक्स परसेंटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से माइनस करना अलाउड कर दिया, जिसको बोला गया 24A section. यानी अब जब income tax निकलेगा सही मायने में, तो अब देखिए कैसे निकलेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, चलिए मान लेते हैं mister X rent receive 50,000 per month and municipal value 4 lakh and fair rent 9 lakh, 9 तो ज़्यादा हो जाएगा खैर, फेयर ही नहीं लग रहा ये तो आपका 7 lakh, standard rent 5 lakh and municipal tax paid paid 50,000 out of which half paid by owner. Calculate taxable income for assessment year. ये क्वेश्चन बन गया आपका एक। आपको बताना है कि असेसमेंट ईयर में कितना टैक्सेबल इनकम होगा। तो शुरुआत कैसे करना है, computation, computation of mister X, नीचे लिखना है ऐसे फोर ए वाई कर दो, स्टैंडर्ड है ए वाई 2024 एंड 25, या तो आप हायर लोअर वाला इसी के अंदर कॉलम में कैलकुलेट कर लो, या कहीं रफ में या अपने दिमाग में भी कर सकते हो, एग्जामिनर कभी नहीं बोलता यहीं करो। तो मैं अभी फिलहाल सीख रहे हैं, अभी तो यहीं सीखेंगे। Municipal वैल्यू क्या है मेरे सवाल में? Municipal वैल्यू 4 लाख। इसको कंपेयर करना है फेयर रेंट। फेयर रेंट कितना है? 7 लाख। अब मैं फेयर रेंट नंबर 1 नहीं लिख रहा क्योंकि आपको अच्छे से पता चल जाएगा कंपैरिजन में। स्टैंडर्ड रेंट कितना है? 5 लाख। तो पहले हम इसमें से दिमाग में ही कैलकुलेट करो, माइंड में ही, क्योंकि फेयर रेंट नंबर 1 नाम की कोई चीज़ है नहीं, बस मैंने आपको समझाने के लिए किया था। तो इन दोनों में से क्या लेंगे हम? हायर। हायर क्या आएगा दिमाग में रखना उस बात को, 7 लाख। ठीक है, 7 लाख को कंपेयर करोगे एस आर से, एस आर किसमें से क्या देखोगे? लोअर। तो कौन बताएगा एक्सपेक्टेड रेंट क्या होगा? एक्सपेक्टेड रेंट फटाफट कमेंट में बताइए, एक्सपेक्टेड रेंट बताइए, एक्सपेक्टेड रेंट क्या होगा बताइए जी, एक्सपेक्टेड रेंट क्या होगा? 5 लाख बता रहे हैं, तो एक्सपेक्टेड रेंट आपने बता दिया 5 लाख, तो सही बताया होगा। ए ट्रिपल आर, तो A triple R actual rent जो होता है वो कितना है? 50,000 रुपए महीने का। तो पूरे साल का कितना होगा? 50,000 इंटू में 12 यानी 6 लाख। कितना हो गया पूरे साल का? 6 लाख। अब क्या आएगा हमारा, इन दोनों में से क्या चेक करेंगे? हायर। तो जिसको क्या नाम देंगे हम, जिसको अब मेरा सवाल यहां से शुरू होता है ग्रॉस एनुअल वैल्यू। क्या आएगा हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू? 6 लाख। क्या सभी बच्चे को अगर यहां तक समझ में आगे आ गया है तो मैं आगे बढ़ जाऊं? सभी स्टूडेंट को यहां तक समझ में आ गया तो आगे बढ़ जाएं? यस या नो में जवाब दे दीजिए फटाफट। यस, क्लियर। चलिए अब इसमें से हमें क्या माइनस करना होता है, that is minus municipal tax. अब आप दिमाग लगा के बताइए, आज मैंने आपको सिखाया है Municipal tax कैसे होता है, बताइए कितना माइनस होगा Municipal tax? Municipal tax क्या माइनस होगा बताइए, कितना होगा? क्यों 25 क्यों? क्योंकि आधा तो किसने दे दिया? ऑनर ने, और आधा किराएदार ने, किराएदार वाला माइनस नहीं होता, तो कितना होगा माइनस? 25,000। चलो ठीक है, इसको माइनस करने के बाद रिजल्ट जो बनता है उसको बोलते हैं नेट एनुअल वैल्यू, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एनएवी बोल देता हूं मैं। 25 माइनस करोगे तो 5 लाख। अब इसमें से माइनस क्या करेंगे सर, 24A का standard deduction.
24 ए का standard deduction कितने माइनस करना है? तीस परसेंट, फ्लैट तीस परसेंट दिया हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप माइनस करो ना करो। आपको इसके साथ साथ मैं कुछ खर्चे भी दे दूं कि भैया उसने रिपेयर कराया है और रिपेयर में उसके खर्चा हुआ है दो लाख रुपए, और तो ये मैंने दे दिया अलग से, इसी क्वेश्चन में अटैच कर दिया रिपेयर में दो लाख। तो ये दो लाख को आपको याद रखना है क्या? नहीं रखना है। इसके बदले क्या मिल रहा है आपको? थर्टी परसेंट। तो फाइव सेवेंटी फाइव का थर्टी परसेंट आ जाता है हमारा one seventy two five hundred. Minus करोगे ये आ जाएगा taxable house property income, property income. तो ये बन गया हमारा चार लाख पच्चीस सौ। इस वाले इनकम पे हमें हाउस प्रॉपर्टी में टैक्स देना होगा। यहां तक आप सभी बच्चों को बात समझ में आए? ऑनर ऑनर ने आप पेड किया है, बिल्कुल ठीक। अभी कुछ बच्चों का ये क्वेरी हो सकता है कि बिजनेस इकोनॉमिक्स की क्लासेस नहीं चल रही, तो जो सर क्लास ले रहे थे उनकी मदर इन लॉ एक्सपायर हो गई है, इस वजह से दो तीन दिन आ, मतलब शायद वो क्लास स्टॉप रहेगी। कोशिश रहेगी कि मंडे से स्टार्ट हो जाए, तो आप उस चीज़ के लिए बिल्कुल भी टेंशन ना ले, कोर्स रेगुलर क्लास लेके कंप्लीट कर दिया जाएगा, उसमें आपको चिंता नहीं करना। अब आ जाते हैं हम कम टू द पॉइंट कि बताइए किसी बच्चे को इसमें डाउट क्लियर है? देखते हैं कोई ऐसा सवाल मिल जाए तो मज़ा सा आ जाए। चलिए सर आ जाइए। सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू दे रखा है एमवी, और एमवी कितना है एंड एफआर दे रखा है, मैं शॉर्ट फॉर्म में यूज कर रहा हूँ। एफआर क्या है, अब इसको थोड़ा डिफरेंट तरीके से करके दिखाते हैं। मैं सीधा यहां लिखना पसंद करूंगा जीएवी, और यहां पे लिख लूंगा साइड में एमवी, एफआर और एसआर, जो भी कंपैरिजन होगा कर लेंगे। 90 के 140 ये वर्किंग नोट है, और एसआर है क्या? एसआर है, कितना है? एक बीस, तो आपको अच्छे से पता है। और इसके बाद हम किस में कंपेयर करेंगे? एक्सपेक्टेड रेंट आ जाएगा। यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट बताओ क्या आएगा, एक लाख बीस हजार। उसके बाद हम ए ट्रिपल आर से कंपेयर करेंगे, ए ट्रिपल आर चेक करते हैं, कहता है the property has been let out, जहां पे लेट आउट लिखा हो, जहां पे लेटिंग लिखा हो, बारह हजार रुपये महीने का, vacant one month during the previous year. Vacant का मतलब अभी हम इस पे बहुत डिटेल डिस्कशन करेंगे बाद में, लेकिन अभी वेकेंट का मतलब है खाली, कि भैया एक महीने घर खाली था, तो आपका जो किराया आया होगा वो कितना किराया आया होगा, दैट इज आया होगा आपका कहाँ गया कहाँ गया, बारह हजार इंटू में ग्यारह, तो कितने बने? तो आप बताओ जीएवी क्या आएगा, जीएवी क्या आएगा बताओ? एक लाख बत्तीस हजार। वेकेंट के ऊपर बाद में डिस्कशन करेंगे, कई बार हायर लोअर आ जाता है। अब इसमें से क्या माइनस करोगे? एमटी। भाई आ रहा है ना समझ में? अब एमटी में क्या कहता है, municipal tax paid during the year चालीस हजार रुपए, तो चालीस हजार। अब जब सवाल में बोला ही नहीं किसने पेड किया, तो मान लो मालिक ने किया है, तो चालीस हजार। इसको माइनस करने के बाद क्या आएगा? एनएवी। चालीस हजार माइनस करो तो कितना आ जाएगा? नाइनटी एटी आएगा ना, नाइन्टी टू आएगा, नाइन्टी टू। अब क्या करें, इसमें से माइनस ट्वेंटी फोर ए लगा दोगे और स्टैंडर्ड कितने परसेंट, थर्टी परसेंट निकाल लो जी, सत्ताईस छह सौ माइनस करने के बाद आ जाएगा, ये आ जाएगा taxable house property, HPI, HPI कर देते हैं, house property income, I I H P कह सकते हो, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। चलिए सर, समझ में आया ये क्वेश्चन? क्या कहता है, कंप्यूट एनुअल वैल्यू पूछा था, लेकिन मैंने एनुअल वैल्यू से कहीं आगे इसको बता दिया। क्लियर है? चलिए ये क्वेश्चन होमवर्क में देख कर पाओगे क्या? पहला क्वेश्चन है टेक द इलस्ट्रेशन 5.3 जो करा था, वेकेंट तीन महीने का हो तो क्या जवाब होगा? इसको अभी काट देते हैं क्योंकि मैंने कहा वेकेंट वाले केस में डिस्कशन अभी पेंडिंग है। And vacant for a one month ये वाला कर लीजिएगा ट्राई 5.3, और वेकेंट समझ में नहीं आए तो मुझे तो कराना ही कराना है। चलिए क्वेश्चन ये भी होमवर्क में देते हैं। आर का एक प्रॉपर्टी है दिल्ली में, म्युनिसिपल वैल्यू दे रखा है, फेयर रेंट दे रखा है और सेल्फ ऑक्यूपाइड आर एक चार, अभी इसको रहने दीजिए, अभी सेल्फ ऑक्यूपाइड कुछ नए नए वर्ड आ रहे हैं। अगली क्लास में हमें सिचुएशन करने होगा, अगली क्लास में हमें क्या पढ़ना होगा सर, इसके कुछ सिचुएशन, सिचुएशन में पूरा एक घंटा लगने वाला है। सर सिचुएशन में क्या पढ़ाओगे अगली क्लास में? सिचुएशन में ये होता है कि मान लिया जाए, मान लिया जाए एक पल के लिए आपका घर पूरा खुद ही रह रहे हो तो कैसे निकालोगे? छह महीने के लिए किराए पे था, छह महीने के लिए हम रह लिए तो कैसे निकालेंगे? फर्स्ट फ्लोर पे किराएदार रह रहा है, ग्राउंड फ्लोर पे हम रह रहे हैं तो कैसे निकालेंगे? घर का, घर मेरा मकान किराए पे लगा हुआ है, मकान और किराएदार हमें पैसे दे नहीं रहा, हमें उल्टा धमकी दे रहा है कि नहीं देंगे पैसे, जो मर्जी करना है कर ले, तो कैसे टैक्स निकलेगा? तो डिफरेंट डिफरेंट आठ या नौ सिचुएशन है, वो सभी के सभी सिचुएशन हम करने वाले हैं अगली क्लास में। आज तक की क्लास में हमने क्या कर लिया एक बार रिकॉल कर लेते हैं। सर Municipal tax कर लिया, Municipal tax हमेशा पेड बेसिस पे माइनस होगा, ऑनर पेड करेगा तभी माइनस होगा, और वो भी इकतीस मार्च तक पेड करेगा तभी माइनस होगा। अगर टेनेंट पेड करता है तो माइनस करना नहीं दिया जाएगा, सेल्फ ऑक्यूपाइड में भी माइनस करने नहीं दिया जाएगा। स्टैंडर्ड रेंट क्यों दिया जाता है? जो छोटे मोटे आपके घर के खर्चे होते हैं उन खर्चों को आ, खर्चों के लिए दिया जाता है, वो भी कितने परसेंट? तीस परसेंट स्टैंडर्ड दिया जाता है। कौन से सेक्शन में? सेक्शन 24 ए के अंदर आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया जाता है। सर मेरा एक क्वेश्चन है, बिल्कुल पूछिए आप, एक क्वेश्चन बिल्कुल पूछिए। मैं कुछ क्वेश्चन देख लूं देने लायक हो। वेकेंट वाला भी नहीं होगा, इंटरेस्ट वाला भी नहीं होगा। अभी दो तीन दिन मुझे दो तीन क्लास लग जाएंगे इंटरेस्ट, जब तक मैं ट्वेंटी फोर बी इंटरेस्ट वाले सेक्शन नहीं करा देता तब तक नहीं हुआ। यहां तक हर एक स्टूडेंट को क्लियर?